बीते एक साल से कैंसर से जूज रही थी एशुवर्या की मा ब्रिंदा पिता के बाद मा को भी कैंसर ने जकड़ा मा के एलाज में बीजी रही एशुवर्या तच्वासवे जनम दिन पर एशुवर्या ने किया मा को हुई गंभीर बिमारी का खुलासा जी हाँ, छे साल पहले कैंसर के चलते अपने पिता को खोने वाली एशुवर्या राई की मा ब्रिंदा राई भी कैंसर की चपेट में आ गई थी और इस बात का खुलासा खुद एशुवर्या ने किया है वो भी अपनी जिन्दिगी के सबसे खास मौके पर अपने पचासवे जनम दिन को एशुवर्या ने धूम धाम या फिर शोर शराबे के साथ नहीं बलकि बेहद सादगी और नोबल कोस के साथ सेलिप्रेट किया एशुवर्या अपनी मौम ब्रिंदा राय और बेटी अराध्या बच्चन के साथ मुंबई के GSB सेवा मंडल में कैंसर पीडितों से मिलने पहुची थी कैंसर पेशन्स के बीच पहुची एशुवर्या ने वहां मौजूद लोगों के साथ केक कतिंग की और सभी में खुश्यां भी बाती अपने पिता की याद में एशुवर्या ने वहां एक करोड रुपे का चेक भी दान किया और इसी दौरान बच्चन बहु ने वो खुलासा भी किया जिसे सुनकर हर कोई चौंक गया एशुवर्या ने बताया कि पिछले साल उनकी माँ भी कैंसर की चपेट में आ गई थी कैंसर ने दूसरी बार उनके परिवार पर अटैक किया था क्योंकि कुछ साल पहले एशुवर्या के पापा कृष्णा राज राय को भी कैंसर हुआ था कैंसर के चलते एशुवर्या ने अपने पिता को खो दिया था तो वहीं बीते साल उनकी माँ ब्रिंदा राय भी कैंसर की चपेट में आ गई थी बीते एक साल से एशुवर्या राय की मा ब्रिंदा राय कैंसर जैसी गंभीर बिमारी से जूज रही थी अपनी मा को इस भयंकर बिमारी की गिरफ्ट से बाहर निकालने के लिए एशुवर्या दिन रात मा के इलाज में बीजी थी मा को हुए कैंसर की इस खबर को एश्वार्या ने दुनिया से भी छिपा कर रखा लेकिन अब एश्वार्या ने इस खबर को अपने फैंस के साथ शेयर किया है मा की कैंसर के वारे में बोलते हुए एश्वार्या ने कहा की मुझे नहीं पता कि मुझे ये कहना चाहिए या नहीं लेकिन कैंसर ने हमारी जिन्दिकी को भीच हुआ है सबसे पहले मेरे पता को कैंसर हुआ था जिसके बाद इसी साल मेरी मा भी इससे पीडित हुई हाना कि डॉक्टर्स की मदद और सभी के आशिरवाद से मेरी मा अब बिल्कुल ठीक है एश्वर्य की मा कैंसर से ये जंग जीट चुकी हैं, वो पूरी तरह से ठीक है और कैंसर फ्री हो चुकी है हालाकि कैंसर एश्वर्य के परिवार को कभी ना भूलाने वाला गम भी दे चुका है जब एश्वर्य के पिता कृष्णा राज राई को लिंफोनिया कैंसर ने अपनी चपेट में ले लिया था कैंसर की वज़ा से लगभग साड़े छे साल पहले 18 मार्च 2017 को एश्वर्य ने अपने पिता को खो दिया था एश्वर्य अपनी माँ और पिता दोनों के ही बेहत करीब रही हैं एश्वर्य आज भी अपने पिता की कमी किस कदर महसूस करती हैं इसका अंदाजा आप उनके सोचल मीडिया पोस्ट से लगा सकते हैं हर साल पिता की बर्थ एनिवर्सरी पर एश्वर्य अपनी बेटी और मा के साथ पिता के जनम दिन को सेलिब्रेट करती हैं तो डेट एनिवर्सरी पर भी वो भावक पोस्ट शेर कर उन्हें याद करती हैं अपने पिता की बड़ी सी तस्वीर एश्वर्य ने अपने ससुराल जलसा में भी लगा रखी है तो वहीं एश्वर्य अपनी मा के भी बेहत करीब हैं कई मौकों पर एश्वर्य को अपनी मा का खास खयाल रखते देखा गया है पिरो रिपोर्ट इट्वेंटिफोर